हेलो दोस्तों, वेलकम करता हूं आप सभी का एक बार फिर से। आप देख रहे हैं wah simple, मैं आपके साथ सैयद शमशाद हुसैन। Bihar D.El.Ed 2024-26 सेशन का अप्लाई 10 तारीख से होना था, लेकिन किसी कारणवश 10 तारीख से अप्लाई जो है वो नहीं हो पाया। और ऐसे में बहुत सारे स्टूडेंट्स, बहुत सारे ऐसे अभ्यर्थी हैं जो ये बार-बार सर्च कर रहे हैं कि आखिरकार उनका जो ये एडमिशन है वो कब से होगा। दरअसल आप एकदम से नए हैं, डीएलएड के बारे में नहीं जानते, तो आप थोड़ा सा जानकारी प्राप्त कर लीजिए। डीएलएड के लिए सबसे पहले तो एक एग्ज़ाम देना होता है, एंट्रेंस वाला एग्ज़ाम देना होता है, जिसमें आपका कॉलेज सेलेक्ट मिलता है, कॉलेज मिलता है, ठीक है। आपको वहाँ पर आ, सरकारी अगर मिलता है तो समझ लीजिए कि बहुत कम आ, पैसे खर्च लगेंगे आपका, तीस से चालीस हज़ार अप्रोक्स में आपका हो जाता है दो साल का कोर्स। और अगर प्राइवेट मिलता है तो लाख से एक लाख तीस हज़ार रुपये तक यहाँ पर जाता है। लेकिन इसके लिए आपको एग्ज़ाम तो देना ही होगा, एग्ज़ाम देने के बाद ही आपका जो है कॉलेज मिलता है, ठीक है। तो इसमें एडमिशन लेने के लिए जो अप्लाई होना था वो नहीं हो सका, तो अब वो नेक्स्ट डेट उसका कब आ रहा है उसके बारे में कुछ नोटिफिकेशन आया है। अभी आप बिहार स्कूल एग्जामिनेशन का जो ऑफिशियल यूट्यूब चैनल है वहाँ पर भी देख रहे होंगे, तो उसको ही बताया जा रहा है कि एडमिशन जो है वो चालू हो गया है, लिंक एक्टिवेट हो जाएगा आज। लेकिन ऐसा नहीं है। आपको बता दें, जो राज्य के डीएलएड कोर्स संचालित प्रशिक्षण संस्थानों में जो सत्र 2023 से 25 में नामांकन हेतु जो आयोजित संयुक्त प्रवेश परीक्षा जो 2023 के आधार पर किए गए नामांकन के उपरांत रिक्त जो रह गया था सीट, उसके लिए स्पॉट एडमिशन का अवसर प्रदान किया गया। आ, आ, उसके लिए जो स्पॉट एडमिशन है उसका अवसर प्रदान किया गया था, यानी जो तेईस से पच्चीस सेशन में जिन्होंने एग्ज़ाम दिया था, ठीक है, और किसी कारणवश उनका नहीं हो पाया था, तो उनके लिए सुनहरा अवसर था कि वो स्पॉट एडमिशन करा सकते थे, ठीक है। लेकिन अभी जो एकदम से नए हैं 2024 और 26 सेशन में अपना एडमिशन कराना चाहते हैं, जिसके लिए एंट्रेंस एग्ज़ाम में वो बैठना चाहते हैं, तो उनके लिए आपको बता दें, यहाँ पर जो नया नोटिफिकेशन अभी निकल के आया है, यहाँ पर एक बार हम आपको बताते हैं, दिखाते हैं। यहाँ पर ये आप देख लीजिएगा, बिहार स्कूल एग्जामिनेशन का जो यूट्यूब चैनल है उसमें आया है एक, आज ही के दिन चार घंटे पहले एक वीडियो अपलोड किया गया है, जिसमें दिनांक 24 से एक 2024 से 6 दो 2024 तक, ठीक है, यहाँ पर ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन की बात कही गई है। कौन से सेशन वाले? 2023-25 में जो ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन है तो यहाँ पर आ, करना चाहते हैं उनके लिए, ठीक है। तो यहाँ पर रजिस्ट्रेशन का जो समय अवधि रखा गया है 6 फरवरी 2024, ठीक है। तो मान के चलिए कि अभी आपको इस महीना के अंत तक बताया जा रहा था, लेकिन आशा कम ही है, ठीक है। फरवरी से आई होप, उम्मीद करते हैं कि फरवरी से आपका यहाँ पर जो फॉर्म है 2024-26 सेशन का वो अप्लाई होना स्टार्ट होगा। फिलहाल आप इस चैनल के साथ जुड़े रहिए और जैसे ही अप्लाई होना स्टार्ट होगा हम आपको वीडियो के माध्यम से बता देंगे। कोई फेक न्यूज पर आपको ध्यान नहीं देना है, ठीक है। तो आप चैनल के साथ जुड़ जाइए और यही इसका ऑफिशियल वेबसाइट है जो आपकी स्क्रीन में भी दिख रहा होगा, तो यहाँ पर भी आपको लिंक देखने को मिल जाएगा, आपको कहीं भी जाने की ज़रूरत नहीं है, या हमारे चैनल के माध्यम से आपको अवगत करा दिया जाएगा। बहुत बहुत धन्यवाद, शुक्रिया, thank you. धैर्य बनाए रखिए और तैयारी में जुटे रहिए। अपने डॉक्यूमेंट्स, दस्तावेज, आवासीय, जाति, आय वगैरह, आधार कार्ड वगैरह जो भी है, फोटो वगैरह, वो सब रेडी रखिए। जैसे ही अप्लाई चालू होगा हम आपको वीडियो के माध्यम से बता देंगे, ठीक है। और जो इसमें एक चीज़ और बता दें, जो इसमें आपका दस्तावेज लगेगा उसके बारे में भी हम आपको बता दे रहे हैं। इसमें आपका लगेगा आवेदक का आधार कार्ड लगेगा, बैंक खाता पासबुक लगेगा, बारहवीं कक्षा का प्रमाण पत्र लगेगा, बारहवीं कक्षा का अंक पत्र लगेगा, दसवीं कक्षा का प्रमाण पत्र लगेगा और दसवीं कक्षा का अंक पत्र लगेगा, बिहार राज्य का मूल निवास प्रमाण पत्र यानी आवासीय प्रमाण पत्र, जाति प्रमाण पत्र और मोबाइल नंबर आपके पास होना चाहिए जो कि चालू होना चाहिए, और पासपोर्ट साइज का फोटो और एक वैलिड ईमेल आईडी, ठीक है। चलिए वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और शेयर कर दीजिएगा। बहुत बहुत धन्यवाद, शुक्रिया।